Hi eleventh, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज की इस वीडियो से हम अपना प्रैक्टिकल पार्ट स्टैट्स का स्टार्ट करेंगे, यानी कि मीन मीडियन मोड जो कि हमारे फर्स्ट टर्म में आ रहे हैं गाइस, उसको हम कवर करेंगे सबसे पहले। सो, मीन आज हम कवर करने वाले हैं। मीन पूरा नहीं हो पाएगा गाइस, क्यों नहीं हो पाएगा आज के इस वीडियो में देखेंगे कि मीन में क्या-क्या चीज़ें होती हैं जो आपको जानना ज़रूरी है। आपने अभी तक क्लास 11th में भी, क्लास 10th में भी मीन पढ़ा होगा, राइट? मीन होता क्या है गाइस, जिसको हम arithmetic mean कहते हैं, यानी कि स्टैट्स की भाषा में अगर उसको नाम दिया जाए तो क्या दिया जाएगा, arithmetic mean. लेकिन अगर हम उसे सिंपल भाषा में बात करें गाइस तो उसे एवरेज भी कहा जाता है और मीन भी कहा जाता है, राइट? इसका साइन कैसा होता है, कैपिटल एक्स के ऊपर बार। मीन का साइन सिंपल सा ये होता है, राइट? बट मीन होता क्या है गाइस, मीन होता है जो भी हमारे पास ऑब्जर्वेशन होती है उनका एवरेज निकालना, यानी कि उनको सम करके उतनी जितनी ऑब्जर्वेशन है उसे डिवाइड करना। सो arithmetic mean को क्या कहा जाता है, is the sum of all observation divided by the number of observation. Like अगर मैं इसका एग्जाम्पल दूं, इसका क्या मतलब है, आप अपने मार्क्स का भी एवरेज हमेशा निकालते हो, क्या करते हो, अपने मार्क्स को टोटल करते हो और डिवाइड कर देते हो जितने सब्जेक्ट्स होते हैं। लेट सपोज करते हैं, मान लेते हैं कि आपके मार्क्स कितने आए हैं, 10, 20, 30, 40, 50, पांच सब्जेक्ट्स में आपके कुछ इस तरीके से मार्क्स आए हैं। तो आप क्या करते हो, इसका टोटल करते हो, कितना टोटल आएगा, 3 और 3 6 4 10 150, ठीक है। अब 150 को आप क्या करते हो, डिवाइड कर देते हो गाइस नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन, यानी कि कितने सब्जेक्ट्स थे हमारे, 5 थे, तो एवरेज मार्क्स हमारा कितना आया, 30। That is also called central value, central tendency क्या आ रही है, सेंट्रल वैल्यू 30 आ रही है, और जो कि अकॉर्डिंग टू फॉर्मूला भी आ रही है। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है गाइस मीन निकालने का, summation x divided by N, यानी कि एन बोले तो नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन या number of items, and summation x यानी कि जो भी हमारी सीरीज है उसका समेशन कितना है। ये बहुत एक सिंपल सा मीन है, राइट? बट गाइस अब मैं आपको इस चैप्टर का एक ओवरव्यू देने वाली हूँ। ये तो आपको पता चल गया कि मीन क्या है, लेकिन अब जो ऑब्जर्वेशंस होती हैं, कितने टाइप के सीरीज होती हैं जो आपको इसमें पढ़नी पड़ेंगी। सो गाइस आपको तीन टाइप की सीरीज जो अभी आप थ्योरी टॉपिक में भी आपने पढ़ा होगा, इंडिविजुअल सीरीज होती है एक हमारी, एक हमारी गाइस डिस्क्रीट सीरीज होती है, और थर्ड हमारी कंटिन्यूअस सीरीज होती है, राइट?
हमारे पास तीन टाइप की सीरीज होती है। कैसे पता चलता है ये तीन टाइप की सीरीज होती है गाइस? इंडिविजुअल सीरीज में सिर्फ वैल्यूज दी होती है, डिस्क्रीट सीरीज में वैल्यूज के साथ उनकी फ्रिक्वेंसी भी मेंशन होती है, ठीक है। कंटिन्यूअस सीरीज कौन सी होती है जिसमें 10 टू 20, 20 टू 30 एक इस तरीके से चेन बनी होती है, उसे हम कंटिन्यूअस सीरीज कहते हैं और इसके साथ भी फ्रिक्वेंसी गिवन होती है। ये जस्ट एक एक एग्जाम्पल है, लेकिन आपको पता होना चाहिए तीन टाइप की सीरीज होती है, इंडिविजुअल, डिस्क्रीट, कंटिन्यूअस, और वो कौन सी होती है, कैसे जज करते हैं। सो इंडिविजुअल सीरीज में सिर्फ सीरीज होती है, उसकी कोई फ्रिक्वेंसी नहीं होती। डिस्क्रीट में एक्स के साथ फ्रिक्वेंसी भी होगी। कंटिन्यूअस में एक्स कैसा होता है, एक चेन की तरह 10 से 20, 20 से 30, 30 से 40, एक चेन बनी रहती है और उसकी फ्रिक्वेंसी होती है। ये तो है गाइस हमारी तीन सीरीज, ठीक है। अब जो आप मीन निकालना सीखोगे इस सीरीज को, यानी कि इंडिविजुअल, डिस्क्रीट, कंटिन्यूअस सीरीज, तीनों सीरीज के लिए तीन तीन मेथड दिए गए हैं, यानी कि तीन तीन फॉर्मूले हैं जो कि आपको पढ़ने हैं, जो कि आपके एग्जाम में आ सकते हैं। फर्स्ट जो होता है गाइस वो उसे सिंपल कहा जाता है और डायरेक्ट मेथड कहा जाता है, यानी कि फर्स्ट मेथड का नाम क्या होता है, डायरेक्ट, दूसरे का होता है शॉर्टकट और तीसरे मेथड का नाम होता है स्टेप डेविएशन, ठीक है, जो कि हम आगे पढ़ेंगे। हमारे पास टोटल तीन मेथड होते हैं, सिंपल से, शॉर्टकट मेथड से, स्टेप डेविएशन से। से शॉर्टकट मेथड को एज्यूम मीन मेथड भी कहा जाता है। अब ये तीनों मेथड से आप इंडिविजुअल सीरीज भी निकालना सीखोगे, इन्हीं तीनों मेथड से आप डिस्क्रीट सीरीज में आंसर निकालना सीखोगे, इन्हीं मेथड से आप कंटिन्यूअस को भी सॉल्व करना सीखोगे। यानी कि टोटल आपके सामने गाइज नाइन फॉर्मूलेज आएंगे और इनको सॉल्व करने के, यानी कि एक सीरीज तीन फॉर्मूले से सॉल्व होती है और तीनों में आंसर सेम आना चाहिए और आता है। ये डिस्क्रीट सीरीज को भी हम तीनों मेथड से सॉल्व कर सकते हैं, कंटिन्यूअस सीरीज को भी तीनों मेथड से सॉल्व कर सकते हैं। सो गाइस कैसे सॉल्व करते हैं ये हम नेक्स्ट वीडियो में सीखेंगे। अभी हमने वन पार्ट जो है इंडिविजुअल वाला वो बस समझा है कि हम मीन निकालते कैसे हैं, बट वन बाय वन यानी कि इंडिविजुअल को कैसे इनसे सॉल्व किया जाता है, इनके फॉर्मूले को याद करना कितना आसान है, वो हम नेक्स्ट वीडियो में सीखेंगे। आई होप गाइज ये जो एक बेसिक इन्फॉर्मेशन है वो आपको समझ आई होगी, और अगर समझ आई है गाइज तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और अपने प्यारे से कमेंट्स करें। और अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप youtube और इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। इंस्टाग्राम पर आईडी है tabita massey. इसके अलावा गाइस अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। Thank you.